शादी समारोह में युवक की चाकू मारकर हत्या। अज्ञात बात को लेकर हुआ था विवाद, धूमा पुलिस जांच में जुटी। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के धूमा थाना अंतर्गत शुक्रवार 10 मई की रात्रि के समय विवाह कार्यक्रम में एक व्यक्ति की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। जानकारी के अनुसार धूमा में विवाह कार्यक्रम था, जहां अज्ञात बात को लेकर कुछ लड़कों का विवाद आकाश पिता जयकुमार अहिरवार उम्र 17 वर्ष से हो गया, जिसे लोगों ने बीच बचाव कर झगड़े को शांत करा दिया था। लेकिन कुछ देर बाद जब खाना खाने के बाद आकाश पंडाल से बाहर निकला तो कुछ लोगों ने उसे चाकू मारकर घायल कर दिया, जिसे प्राथमिक उपचार के बाद मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया, जहां उपचार के दौरान उसकी मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची घटनाक्रम की जांच कर रही है और यह पता लगाने के प्रयास किया जा रहा है किन लोगों ने युवक पर हमला किया था। पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया जाएगा। इस मामले में पुलिस अधीक्षक राकेश कुमार सिंह ने बताया कि रात्रि को शादी समारोह में अज्ञात बात को लेकर आकाश अहिरवार का विवाद जबलपुर से आए युवकों से हो गया, जिसके बाद दो नाबालिग युवकों ने चाकू मारकर आकाश को घायल कर दिया, जिसे मेडिकल कॉलेज जबलपुर में भर्ती किया गया था, जिसकी आज मौत हो गई। चाकू मारने वाले युवकों को अभिरक्षा में लिया गया है। फिलहाल मामले की जांच की जा रही है और हत्या के कारणों का पता लगाने का प्रयास किया जा रहा है।
रात में कमला गार्डन लान में एक शादी चल रही थी तो वहाँ पे शादी के दौरान ही अर्जुन अहिरवार नाम के एक लड़के से कुछ दो लड़कों का विवाद हुआ। दोनों बालक अपचारी बालक अल्पवय हैं। उनसे विवाद हुआ। विवाद में ही उन्होंने चाकू मार दिया। वहीं पास में उनके पास जो भी चाकू था उससे उनको चाकू मार दिया, जिससे चाकू से गंभीर रूप से वो घायल हो गया। उसको तत्काल जबलपुर ले गए, लेकिन उसका अभी कुछ समय पहले निधन हो गया। दोनों अपचारी बालकों को अभिरक्षा में दिया गया है और ये घटना एक मामूली से शादी में मामूली से विवाद पे हुई है और घटना की तहकीकात की जा रही है। और अपचारियों से बातचीत की जा रही है कि विवाद का मूल कारण क्या था, किस बात पे विवाद हुआ, लेकिन दोनों अपचारी जबलपुर से आए थे और शादी में थोड़ी थोड़ी बात पे कहा सुनी हो जाती है, तो ऐसी ही कुछ लग रहा है कि सामान्य से विवाद में गंभीर रूप ले लिया और उसमें उन्होंने इस तरह की गंभीर घटना घटित कर दी।